हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे होंगे और तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। जैसा कि रिमाइंडर थ्योरम चल रहा है, बहुत सारे बच्चे बोर हो गए हैं वास्तविक संख्या सॉरी नंबर सिस्टम पढ़ते पढ़ते, संख्या पद्धति पढ़ते पढ़ते बोर हो गए हैं। इतना ना उनको डिटेल लग रहा है। देखिए मेरे भाई, डिटेल हम इसलिए बता रहे हैं कि अभी जो मैं पढ़ा रहा हूं मैथमेटिक्स में, और ये आप ऐसा नहीं कि झूठ समझिएगा, ये एकदम सही बोल रहे हैं। जितना आपको हम गर्त में पढ़ा रहे हैं, अगर आप उसको पूरे कंसेप्ट को अच्छे तरह से रिवाइज करके पढ़ ले रहे हैं, आने वाला आठ दस साल तक आपको मैथमेटिक्स पढ़ने का जरूरत नहीं है, क्योंकि हर साल कुछ क्वेश्चन का पैटर्न नया नया होते जाता है। तो आपको इतना गर्त में आपको हम पढ़ा रहे हैं, सही बात है, बहुत दिन से चल रहा है नंबर सिस्टम और रिमाइंडर थ्योरम भी, लेकिन आप लोग के लिए एक खुशखबरी है, आज रिमाइंडर थ्योरम का लास्ट है। इसके बाद हम लोग कोई नए टॉपिक पे बात करेंगे। हो सके अगले क्लास में हम लोग यूनिट डिजिट पे बात करें या डेसिमल पे बात करें। अगर आपको यूनिट डिजिट या डेसिमल में क्या पढ़ना है, अगर आप कमेंट करना चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो मैं दोनों में सोचूंगा बच्चे लोग को कौन ज्यादा अच्छा टॉपिक है उसको हम बता देंगे। मैं उसके बारे में सोचेंगे आ, सोचकर और आपको हम बताएंगे कि यूनिट डिजिट पढ़ाए या डेसिमल पढ़ाए। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं नंबर सिस्टम का जो रिमाइंडर थ्योरम है उसका लास्ट लेक्चर। जैसा कि आज हम लोग बात करेंगे, देख सकते हैं क्या बात करेंगे, चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम या एलसीएम रिमाइंडर थ्योरम। आज का क्लास ये लास्ट है रिमाइंडर थ्योरम का, नाम है चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम। ऐसा नहीं कि ये चाइना चाइनीज है, आज पढ़ेंगे आज कल भूल जाएंगे, क्योंकि चाइना का आदमी इसके बारे में बताए हुए थे, इसीलिए चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम है और एलसीएम इसी का एक और नाम है। फुल कंसेप्ट और थ्योरी एंड एग्जांपल्स पे हम लोग बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पूरे जोश के साथ चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम। हो सके बहुत सारे बच्चे चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम का नाम ही नहीं सुनेंगे, वो सिर्फ सुने होंगे चाइनीज मोबाइल, चाइनीज झालर जो दीपावली वगैरह में हम लोग बाइकआउट किए थे कि चाइनीज सामान को यूज नहीं करना है, तो उसके बारे में सुने होंगे। लेकिन मैथमेटिक्स में भी चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम है। तो इसमें हम लोग को तीन तरीका से पढ़ना है। हम लोग पहले टाइप फर्स्ट पे बात कर लेते हैं कि टाइप फर्स्ट में आखिर चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम क्या है। एक बात समझिए, जैसे मैं यहाँ पे इकसठ लिख दूं और दो से डिविजिबल करें, दो से डिविजिबल करेंगे तो रिमाइंडर कितना आएगा, वन आएगा, बिल्कुल आएगा। और अगर इकसठ में पांच से डिवाइड करो, इसका भी रिमाइंडर कितना आएगा, वन आएगा। तो आप देख सकते हैं कि इकसठ में भी डिवाइड किए टू से तो रिमाइंडर वही आया, फिर इकसठ में डिवाइड किए फाइव से तो रिमाइंडर वही आया। यही आया आपका चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम। अभी आपको समझ में नहीं आया होगा, मैं अभी बताता हूं तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो चलिए।
तो हम लोग बात कर रहे थे टाइप फर्स्ट में, जैसे कोई एक नंबर है, नंबर पे कोई पावर, मान लीजिए कोई भी पावर p है, p से पावर समझ लीजिए, या p हटाकर आप x ही लिख दीजिए। नंबर पे कोई बड़ा पावर x है और उसको हम d से डिवाइड किए, आई बात समझ में? अगर हम d से डिवाइड करते हैं तो d कंपोजिट नंबर भी हो सकता है, प्राइम नंबर रहेगा तो, तो इजी ही हो जाएगा। प्राइम नंबर रहेगा तो आपको याद है, आपको हम पढ़ाए हुए थे कंपोजिट नंबर, जैसे आपको हम जब यूलर विल्सन ये सब पढ़ाए हुए थे तो वहां पे बताए हुए थे, याद होगा? याद है कि नहीं है? याद होगा। चलिए, तो यहाँ पे d है तो d एक कंपोजिट नंबर है, तो d का तो फैक्टर a भी हो सकता है, b भी हो सकता है, c भी हो सकता है और भी हो सकता है। जैसे हम यहाँ पे 60 में डिवाइड करें 30 से, तो 30 को फैक्टर कीजिएगा ना, गुणनखंड कीजिएगा, तो 30 का गुणनखंड से आप भाग दे सकते हैं। अभी आपको एग्जाम्पल से समझ में आएगा, चलिए और बताते हैं। तो यहाँ पे ए बी सी, आई बात समझ में? अब यहाँ पे इसका रिमाइंडर निकलना है, आखिर ये रिमाइंडर क्या होगा? तो जैसे d से डिवाइड करेंगे तो ए बी सी, मान लीजिए यहाँ पे हम तीन ही गुणनखंड दिए हैं, इससे आगे भी हो सकता है। तो इसमें क्या करेंगे, नंबर पे जो पावर एक्स है इसमें एक बार ए से डिवाइड करेंगे, फिर नंबर पर पावर एक्स है इसको बी से डिवाइड करेंगे, फिर नंबर पर पावर एक्स है इसको सी से डिवाइड करेंगे। आई बात समझ में? अगर इसका रिमाइंडर, जिसको इसका रिमाइंडर है, मान लीजिए इसका रिमाइंडर कुछ आया, इसका भी रिमाइंडर कुछ आया, इसका भी रिमाइंडर कुछ आया, अगर तीनों का रिमाइंडर सेम है, याद रहे ये जो देखिए तीनों का रिमाइंडर आपका क्या है, सेम है, तो इसका रिमाइंडर क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। इसका रिमाइंडर क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। उम्मीद है कि अभी आपको हो सके समझ में नहीं आया होगा। चलिए अभी हम इसको समझाते हैं, इसका रिमाइंडर भी आर होगा। तो हम बात कर रहे थे, बात कर रहे थे कि अगर कोई नंबर पे पावर x है उसको d से डिवाइड कर रहे हैं तो इसका रिमाइंडर क्या होगा, ये तीनों का जो रिमाइंडर होगा वही रिमाइंडर क्या होगा, ऊपर वाला का होगा। जैसे एक एग्जाम्पल समझिएगा, एग्जाम्पल से ये रूल आपको समझ में आ जाएगा। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल एक समझेंगे और ये जो कंसेप्ट है उसको समझने का कोशिश करेंगे। जैसे 227 पे पावर 25 दे दिए और इसको दे दिए कि 15 से डिवाइड कीजिए और बताइए इसका रिमाइंडर क्या हो। आई बात समझ में? 15 कैसा नंबर है, कंपोजिट नंबर है। आई बात समझ में? कैसा नंबर है, कंपोजिट नंबर है। तो देखिए आपको याद होगा टोसेंट बताए हुए थे, टोसिएंट या टोसेंट, जिसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं, फाई से। ये किसके लिए है, प्राइम नंबर के लिए, और कंपोजिट नंबर दोनों नंबर के लिए सिखाए थे। और एक चीज आपको हम बता दें मेरे भाई, चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम तभी समझ में आएगा जब इसके पहले बेसिक, बाइनोमियल, यूलर, विल्सन, ये सब जो रूल है ये समझ में आ जाए तो, क्योंकि सब रूल यहाँ पे यूज हो सकता है। आई बात समझ में? तो चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग बताते हैं इस फार्मूला के द्वारा। जैसे यहाँ पे देखिए पंद्रह का जब आप फैक्टर कीजिएगा तो तीन और पांच आएगा। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं ए बी सी, इसका फैक्टर क्या हो गया, तीन और पांच। अब क्या कीजिए, दो सौ सत्ताईस पे पावर पच्चीस है, एक बार तीन से डिवाइड कीजिए और पता कीजिए कि इसका रिमाइंडर क्या होगा। आई बात समझ में? अब जरा देखिए तीन से इसमें डिवाइड कीजिए, तीन से दो सौ सत्ताईस में डिवाइड कीजिए, तीन सत्ते इक्कीस, यहाँ पे क्या बचेगा सत्रह, ये कट गया, फिर तीन पचे पंद्रह, कितना बचेगा दो, दो आ गया। अगर आप काटना चाहते हैं तो एक कम है, यहाँ पे माइनस वन हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा, कितना होगा माइनस वन बचेगा। यानी यहाँ पे क्या आ गया माइनस वन पे पावर पच्चीस और नीचे कितना है तीन, माइनस पे और नंबर है तो इसका रिमाइंडर कितना होगा, ये इसका रिमाइंडर कितना होगा माइनस वन होगा। बेसिक बता रहे हैं। अब हम कहें कि फाइनल इसका रिमाइंडर क्या होगा, ये तो रिमाइंडर हुआ यहाँ पे माइनस वन, तो माइनस में तो छोड़ते नहीं है, तो फाइनल रिमाइंडर कितना होगा, हम फाइनल रिमाइंडर को क्या करते हैं आर ई एम कर देते हैं। आई बस समझ में? तो क्या होगा, थ्री में से माइनस वन घटा देंगे कितना आया टू, यानी तीन से डिवाइड किए तो रिमाइंडर कितना आया दो से। इसी को क्या कीजिए पांच से एक बार दीजिए डिवाइड करके और देखिए क्या रिमाइंडर आया। जब आप पांच से डिवाइड कीजिएगा दो सौ सत्ताईस को, पंचों का बीस कटेगा पचाह पच्चीस, कितना बचेगा दो बचेगा। आई बस समझ में? यानी यहाँ पे आपका कितना बच गया दो बच गया। तो यहाँ पे आप क्या लिख सकते हैं दो पे पावर कितना पच्चीस, अब बाटा में कितना हो जाएगा पांच। अब देखिए ये नंबर तो छोटा हो गया, अब ये पावर छोटा है, पावर बड़ा है, तो इसको छोटा करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, आप टोसेंट का यूज करेंगे। तो पांच का जब टोसेंट निकालिएगा यानी फाइव का वैल्यू, तो कितना आएगा चार, पा-, पांच क्या है प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर का जो टोसिएंट होता है वो एक कम होता है। चार से भाग लगाइएगा, इसमें कितना से भाग लगाइएगा चार से। चार से क्यों, क्यों हम चार से भाग लगा रहे हैं, जब पावर को छोटा करना होता है तो हम लोग क्या करते हैं टोसिएंट से भाग देते हैं। तो चार छक चौबीस, टू पर पावर कितना बचेगा एक, तो यहाँ पे रिमाइंडर कितना आ गया टू। तो आप फॉर्मूला के द्वारा देखिए कि जो आपका फैक्टर आता है, गुणनखंड आता है, अगर उससे रिमाइंडर सेम आएगा तो वही रिमाइंडर इसका आंसर हो जाता है। यानी पंद्रह में इस पूरे होल नंबर में डिवाइड कीजिएगा तो रिमाइंडर कितना आएगा टू के बराबर आएगा। उम्मीद है कि ये बात आपको समझ में आया होगा, नहीं तो हम एक दो और एग्जाम्पल बताते हैं तब और आपको क्लियर होगा। चलिए एक और एग्जाम्पल समझते हैं, एक और एग्जाम्पल समझते हैं। जैसे हम यहाँ पे एग्जाम्पल दे दें 719 पे पावर कितना, 240, 7 पे पावर 19 कितना दे दिए 240 और नीचे दे दें 143। देख सकते हैं कितना बड़ा नंबर है और इसको अब बताना है कि रिमाइंडर क्या हो, समझने का कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या बोले, इसको क्या कीजिए आप देखिए इसका फैक्टर क्या होगा, आई बात समझ में। तो इसका फैक्टर क्या होगा, ग्यारह होगा और क्या होगा, तेरह होगा। एक बार ग्यारह से डिवाइड करेंगे और एक बार किससे डिवाइड करेंगे, तेरह से। तो 719 में 240 में ग्यारह से डिवाइड कीजिए। आप देख सकते हैं कि पावर कितना बड़ा है, पावर काफी बड़ा है। तो इस पावर को हम लोग क्या करेंगे, पहले छोटा करेंगे, या इस नंबर को भी देख रहे हैं काफी बड़ा है, तो 11 से क्या कीजिए 719 में डिवाइड कीजिए। ग्यारह छक छियासठ, ग्यारह में से छह गया पांच, ग्यारह पचे पचपन, यहाँ पे क्या बच गया चार, यानी यहाँ पे बच गया चार पे पावर 240 अब बटा में ग्यारह। अब ये पावर भी बड़ा है तो क्या करेंगे यहाँ पे पावर को कम करने के लिए इसका टोसिएंट, इसका टोसिएंट कितना आएगा दस, दस से डिवाइड कीजिएगा तो जब पूरा पूरी कट जाता है तो उसका आपको हम सिखाए हुए थे, टोसिएंट वाला जो कंसेप्ट बताए हुए थे यूलर में आपको हम पढ़ाए हुए थे कि जब पूरा पूरा कट गया यानी यहाँ पे जीरो हो गया नीचे ग्यारह, इसका रिमाइंडर कितना आएगा वन, यानी इसका रिमाइंडर कितने के बराबर आएगा वन के बराबर, यानी ग्यारह से इसमें डिवाइड किए तो कितना रिमाइंडर आया वन। सेकेंड भी चेक करते हैं, 719 पे पावर 240 अब बटा में तेरह। एक चीज बता दे कि इस तरह का क्वेश्चन मेरे भाई पीटी में नहीं पूछता है, मेंस में पूछता है। अब पीटी भी धीरे धीरे जो कंपटीशन है, जो, जो वन एग्जामिनेशन होते हैं जिसमें मेंस नहीं होते हैं, उसमें भी दिन पर दिन क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो टफ होते जा रहा है। तो आप अगर मैथमेटिक्स को ढंग से पढ़ ले रहे हैं तो पीटी हो या मेंस हो उससे क्या रखा है, सब बनेगा, क्यों नहीं बनेगा। फिर यहाँ पे देखिए तेरह से डिवाइड कीजिए, तेरह से डिवाइड करके बेस भी और पावर को भी दोनों को कम करना है क्योंकि दोनों बहुत बड़ा बड़ा पावर है। तो यहाँ सबसे पहले तेरह से सात सौ उन्नीस में डिवाइड दीजिए, तेरह पचे पैंसठ, ग्यारह से पाँच गया छः, तेरह पचे पैंसठ, कितना बच गया मेरे भाई, चार बच गया। यानी इसको हम लिख सकते हैं चार पे पावर कितना 240 और नीचे तेरह, पावर भी बड़ा है तो इसका आप क्या निकालेंगे टोसिएंट, टोसिएंट क्या आएगा बारह आएगा। हमेशा प्राइम नंबर अभाज्य संख्या का जो टोसिएंट होता है हमेशा एक कम होता है। अब फिर ये भी पूरा पूरा काट देगा तो कितना आएगा चार पे पावर जीरो अब बटा में तेरह। यहाँ भी रिमाइंडर कितने के बराबर आया वन के बराबर, यानी जब दोनों रिमाइंडर सेम आ गया तो इसका रिमाइंडर कितना आएगा वन आएगा। तो आप देख सकते हैं कि ये जो कंसेप्ट बताया कि कोई n है उस पे पावर x है, अगर d से डिवाइड करते हैं कोई बड़ा नंबर है तो उसका फैक्टर से डिवाइड करेंगे। अगर फैक्टर से डिवाइड किए और तीनों पर अगर रिमाइंडर सेम आया तो क्या हो जाएगा, रिमाइंडर वही उसका होगा। अब दिमाग में ये भी चलता होगा जब रिमाइंडर सेम नहीं होगा तब क्या करेंगे, वो भी आएगा, वो टाइप सेकंड में आएगा। अभी इस पे कुछ एक दो एग्जाम्पल और समझ लेते हैं। एग्जाम्पल तीन, अब एग्जाम्पल हम लोग किसका बात करेंगे, तीन का बात करेंगे। जैसे दो पे पावर हम 1201 दे दिए, दो पे पावर कितना दे दिए, 1201 दे दिए, और यहाँ पे दे दिए 105। अब कहें कि जरा इसको डिवाइड कीजिए, देखिए 105 का जब फैक्टराइज कीजिएगा तो किससे कटेगा, आप यहाँ नौ तो देख लीजिए, तीन पाँच सात होगा, तीन तिरी की नौ, तीन पच्चे पंद्रह, पाँच सत्ते पैंतीस, सात एकम सात, यानी तीन होगा, पाँच होगा, सात होगा। आई बात समझ में? चलिए आ गई बात। अब एक एक करके भाग दीजिए। दो पे पावर 1201 है, पहले तीन से, तो हम देख रहे हैं कि बेस में तो छोटा अंक है तो बेस में तो कुछ सोचना ही नहीं है। 1201 है तो इसको बाइनोमियल से भी बना सकते हैं। जरा यहाँ पे देखिए, दो को हम क्या लिख सकते हैं, तीन माइनस एक पे पावर बारह सौ एक, और नीचे क्या है आपका तीन, तीन तीन इसको काट देगा, यहाँ माइनस एक बच गया, माइनस एक पे बारह सौ एक है तो क्या आएगा, माइनस एक बटा तीन, यानी माइनस वन आएगा, यानी रिमाइंडर कितना आएगा, तीन में से माइनस वन गया दो। हम पहले ही बोले हैं जिनका बेसिक बहुत बढ़िया होगा उनको ये सब बात समझ में आ रहा होगा, जिनका बेसिक बढ़िया नहीं होगा उनको दिक्कत होगा, वो पहले का वीडियो देखेंगे। फिर हम लोग इसी नंबर में 1201 में किससे डिवाइड करेंगे, पाँच से। फिर पाँच आ गया। अब जरा देखिए यहाँ पे पाँच से दो है, अगर आप डिवाइड करते हैं यहाँ पे तो बाइनोमियल आराम से तीन माइनस एक कर दिए, यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत होगा। तो ऐसा करते हैं, इसका हम टोसिएंट ले लेते हैं और टोसिएंट से भाग करते हैं। तो पाँच का टोसिएंट कितना होगा, चार, चार में बारह सौ एक से डिवाइड कीजिए तो चार तिया बारह कटेगा, यानी तीस मरते तीन सौ मरते लगाते हैं, तीन सौ मरते ही बारह सौ लग जाएगा ना, तो कितना आ जाएगा, एक बचेगा। यानी यहाँ पे आप टोसिएंट जब ले रहे हैं, टोसिएंट का मतलब क्या, चार से डिवाइड कीजिएगा तो एक बच जाएगा और नीचे क्या पाँच, तो इसका भी रिमाइंडर कितना आ गया, टू आ गया, इसका भी रिमाइंडर कितना आया, टू। चलिए एक लास्ट सेवन से चेक करते हैं, टू पे पावर बारह सौ एक बटा में कितना, सेवन, सेवन का टोसिएंट निकालिएगा छः, छः तो कितना से कट जाएगा, दो सौ मरते छः दूना बारह सौ, यानी दो सौ मरते काटिएगा तो बारह सौ, यहाँ भी क्या बच गया, दो पर पावर एक बटा में सात, यहाँ भी रिमाइंडर कितना आ गया, दो। तो आप देख सकते हैं यहाँ भी रिमाइंडर दो, यहाँ भी रिमाइंडर दो, यहाँ भी रिमाइंडर दो, तो फाइनल इसका रिमाइंडर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। उम्मीद है कि आपको टाइप फर्स्ट समझ में आया होगा। चलिए समझ में आया कि नहीं आया मेरे भाई? उम्मीद है कि आपको टाइप फर्स्ट समझ में आया होगा। चलिए एक और क्वेश्चन हम बता ही देते हैं। इससे क्या होगा कि आपका पहला टाइप अगर क्लियर रहेगा तो दूसरा तीसरा टाइप भी आसानी से बना सकते हैं। जैसे क्वेश्चन सेवन पे पावर चौबीस सौ एक और नीचे दे दिए एक सौ तिरपन, आप देख सकते हैं ये काफी बड़ा क्वेश्चन है। इसका क्या होगा, नाइन और सेवनटीन, सत्रह नवा एक सौ तिरपन, सेवनटीन नाइन जा वन फिफ्टी थ्री होता है। जब इसको डिवाइड करेंगे मेरे भाई तो चौबीस सौ एक पे पावर कितना, पहले पावर चौबीस सौ एक है, बाटा में कितना है नौ, नौ का क्या निकालेंगे हम लोग, टोसिएंट निकालेंगे। तो नौ का जब टोसिएंट निकालिएगा तो नौ को क्या लिख सकते हैं, थ्री का स्क्वायर, यानी नौ गुना टू बाई थ्री, तीन दुना छ, तीन थ्री की नौ नौ, सॉरी तीन थ्री की नौ, इसका टोसिएंट कितना आ गया छः, यानी यहाँ छः से डिवाइड कीजिएगा, छः से डिवाइड कीजिएगा तो चार सौ मरते कट जाएगा, रिमाइंडर कितना बचेगा एक, यानी सात पे पावर एक नाइन, यहाँ पे इसका रिमाइंडर कितना आएगा सेवन। चलिए सत्रह से भी चेक करके देख लेते हैं। चौबीस सौ एक में आप किससे डिवाइड करने जा रहे हैं, अब सत्रह से, फिर सत्रह एक अभाज्य संख्या है, सत्रह का टोसिएंट निकालिएगा सोलह आएगा, यानी इसमें आप कितना से डिवाइड कीजिएगा सोलह से। सोलह से जब यहाँ आप डिवाइड कीजिएगा तो सोलह एकम सोलह कितना अर्ध कट जाएगा, आठ मरतबे एक, मतलब रिमाइंडर कितना बचेगा आठ, सोलह पचे अस्सी, ठीक है। अब देखिए एक बचा यानी डेढ़ सौ मरते लगा ना, रिमाइंडर कितना बच गया, एक मरते बच गया। अब देखिए पावर एक, अब बटा में कितना सत्रह, यहाँ भी रिमाइंडर कितना आ गया सेवन। आप देख सकते हैं यहाँ भी रिमाइंडर सेम और यहाँ भी रिमाइंडर सेम, इसका होल रिमाइंडर कितना हो जाएगा सेवन। उम्मीद है कि आप इस तरह का क्वेश्चन आसानी से बना सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं टाइप टू में। हम लोग टाइप टू अब पढ़ेंगे। टाइप फर्स्ट आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए टाइप टू में आते हैं। टाइप टू, अब टाइप फर्स्ट समझ गए होंगे तो टाइप टू आप आसानी से समझ सकते हैं। जैसे नंबर पे कोई पावर एक्स है और डी से डिवाइड किए, मान लीजिए इसका फैक्टर ए बी सी है, आई बस समझ में। मान लीजिए नंबर पे पावर एक्स ए से डिवाइड किए और इसका रिमाइंडर आर वन आ गया, फिर अगर आप बी से डिवाइड कर रहे हैं इसका रिमाइंडर are to आ गया, अब फिर आप सी से डिवाइड कर रहे हैं इसका रिमाइंडर कितना आ गया आर थ्री। तो आप देख सकते हैं आर वन are to और क्या आ गया आर थ्री. आप देख सकते हैं कोई भी रिमाइंडर सेम नहीं है। तो इस केस में अगर हम फाइनल कहें कि इसका रिमाइंडर क्या होगा बताइए, तो इसका रिमाइंडर का फॉर्मूला होगा A minus R one B minus R one C minus R one बराबर के। अब आप कहिएगा सर ये तो मुझे दिमाग में आया ही नहीं, अभी आएगा मेरे भाई, एक एग्जाम्पल लेंगे तो आपको ये टाइप क्लियर हो जाएगा। जैसे जैसे ये क्वेश्चन मतलब फॉर्मूला देख के घबराना नहीं है कि ये बनेगा कैसे। जैसे 21 पे पावर एक बड़ा पावर ले लेते हैं नौ सौ बासठ और बटा में कितना दे दिए 221। अब हम कहें कि इसका रिमाइंडर फाइंड आउट करो कि इसका रिमाइंडर क्या होगा। तो सबसे पहले आप इसका फैक्टराइजेशन कीजिए। जब इसका फैक्टराइजेशन कीजिएगा, किसका, 221 का, इसका फैक्टर क्या क्या होगा, 17 और 13 होगा। क्या होगा, 17 और 13। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, छोटका को लिख देते हैं, 13 को लिख देते हैं, 13 और क्या लिख दिए, 17 लिख दिए। अब क्या करेंगे, पहला नंबर उठाइए, इक्कीस नौ सौ बासठ भाग किससे देंगे, 13 से। अब हम देख रहे हैं कि पावर काफी बड़ा है, तो क्या कर लेते हैं, टोसिएंट निकाल लेते हैं और टोसिएंट से हम लोग काम करते हैं। इसका टोसिएंट कितना आएगा, 12। 13 का टोसिएंट कितना आएगा, 12। 12 से इसमें भाग लगाइए, बड़ी अटी छियानवे अस्सी मरतबे नौ सौ साठ कितना बचेगा, दो, यानी 21 पे पावर कितना हो गया, दो, और नीचे क्या आ गया, 13। जब 21 पे पावर दो हो गया तो कितना हो गया, 441 बटा में कितना, 13। अब क्या कीजिए, 441 में 13 से भाग लगाइए, तेरतिया उनचालीस, पाँच तेरह चौका बावन, तेरतिया उनचालीस होगा कि नहीं, तेरतिया उनचालीस, बावन में तो ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ पे रिमाइंडर कितना बचा, बारह, आई ना बात बारह। तो यहाँ पे चलिए, यहाँ पे आर वन का वैल्यू कितना आ गया, बारह आ गया। चलिए हमने जब तेरह से डिवाइड किया तो रिमाइंडर कितना आया, बारह आया। चलिए हमने रिमाइंडर तेरह से डिवाइड किया तो रिमाइंडर कितना आया, बारह आया। अभी एक चीज और बाकी है, कौन सा, सत्रह से बाकी है। चलिए हम लोग अब सत्रह से बात कर लेते हैं। अब हम लोग किस पे बात करेंगे, सत्रह से। चलिए तो यहाँ पे 21 पे पावर नौ सौ बासठ है, अब भाग किससे देना है, सत्रह से। जब हम लोग जब हम लोग सत्रह से डिवाइड करेंगे तब क्या होगा, तो बहुत बड़ा पावर है, इसका टोसिएंट ले लेते हैं, यानी सोलह से सोलह छक छियानवे, यानी कितना बचेगा, दो बचेगा, सत्रह, कितना आ जाएगा, चार सौ इकतालीस बटा सत्रह। अब इसका रिमाइंडर निकालिए कितना होगा, सत्रह दूना चौंतीस, कितना बचेगा, यहाँ पे दस बचेगा, एक, सत्रह छक दिलोत्तर से माइनस वन, यानी इसका रिमाइंडर कितना आएगा, are to का वैल्यू सोलह आएगा। Are to का वैल्यू कितना आएगा, सोलह आएगा। जब तक आपका बेसिक सही नहीं होगा बहुआ दिक्कत होगा। अब जरा यहाँ पे देखो, जिससे आप डिवाइड किए हैं, जैसे यहाँ देखिए तेरह से डिवाइड किए, रिमाइंडर कितना आया है, बारह, दोनों को घटाइए, दोनों को क्या कीजिए, घटाइए। तेरह में से बारह जाएगा कितना आएगा, एक। यहाँ देखिए रिमाइंडर कितना आया है, सोलह। सत्रह में से सोलह डिवाइड कीजिए कितना आ गया, वन आ गया। यानी जब जितना रिमाइंडर आए और जिससे डिवाइड कर रहे हैं, अगर उसका डिफरेंस यानी घटाव, डिफरेंस देखिए इसका और इसका, फिर यहाँ पे इसका और इसका एक आया और यहाँ भी इसका क्या आया, एक। जब डिफरेंस एक आए और तब पूछे कि रिमाइंडर क्या होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं रिमाइंडर सेम नहीं है। अगर रिमाइंडर सेम होता तो बोल देते कि वही उसका आंसर है। जब रिमाइंडर सेम नहीं आएगा उस केस में अगर फाइनल रिमाइंडर निकालना हो तब क्या करेंगे, फाइनल रिमाइंडर निकालने के लिए हमने क्या बोला कि A minus R, B minus R, C minus R बराबर के। यहाँ पे क्या करेंगे, जो रिमाइंडर आ रहा है वो फाइनल जो आप डिवाइड कर रहे हैं, किससे डिवाइड कर रहे थे, 221, उसमें से एक घटा लेंगे, आपका यही आंसर हो। उम्मीद है कि ये बात आपको समझ में आया हो। चलिए, अगर आपको समझ में नहीं आया आ रहा है तो फिर इसी क्वेश्चन को हम फिर से बताने का कोशिश कर रहे हैं, ऐसे आपको पूरा समझ में आ जाएगा। उसके बाद एक लास्ट टाइप बच जाएगा। चलिए, जैसे इस क्वेश्चन को डिवाइड करना है तो मैंने बताया कि इक्कीस नौ सौ बासठ अब बटा में दो सौ इक्कीस है। इसका क्या क्या एक फैक्टर आ रहा है, एक तेरह आ रहा है और एक क्या आ रहा है, सत्रह आ रहा है। सत्रह दहा एक सौ सत्रह और सत्रह तिया इक्यावन, दो सौ इक्कीस आ जाएगा। तो मैंने ये बोला कि जब इसको आप डिवाइड करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम लोग किससे डिवाइड करेंगे, तेरह से। हम देख रहे हैं कि तेरह एक प्राइम नंबर है और ये पावर काफी बड़ा है, तो तेरह का टोसिएंट निकालिएगा बारह आएगा। तो इसमें आप कितना से डिवाइड कीजिएगा, बारह से, बड़ी अठी छियानवे, यानी दो शेष बचेगा। इक्कीस पे पावर दो और बटा में तेरह। इक्कीस पे पावर दो कहने का मतलब चार सौ इकतालीस बटा में तेरह। जब यहाँ से आप रिमाइंडर निकालिएगा, डिवाइड कीजिए तो रिमाइंडर निकालिएगा तो कितना आएगा, बारह आएगा। कितना आएगा आपका रिमाइंडर, बारह आएगा। अब जरा देखिए रिमाइंडर आ गया बारह। फिर हम लोग किसमें, इसी में इक्कीस पे पावर नौ सौ बासठ में किससे से डिवाइड करेंगे, सत्रह से। सत्रह का हम लोग टोसिएंट निकालेंगे तो सोलह आएगा, सोलह छक छियानवे, साठ मरतबे। फिर यहाँ पे रिमाइंडर कितना बच रहा है, दो, और बटा में कितना, सत्रह। अब यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे चार सौ इकतालीस बटा सत्रह आ रहा है, यहाँ से रिमाइंडर निकालिएगा सोलह। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ का रिमाइंडर और कहाँ का रिमाइंडर, यहाँ का रिमाइंडर अलग अलग आ रहा है। अलग अलग आता है तो हम लोग माइनस करते हैं। कैसे माइनस करेंगे, तो ये जो आप देख रहे हैं बारह, देखिए आपको बता रहे हैं, जो आप देख रहे हैं ये बारह और यहाँ पे क्या है तेरह, यहाँ पे क्या है आपका तेरह है, दोनों का अंतर घटा लीजिए, अंतर घटाइए, डिफरेंस कर दीजिए रिमाइंडर, तो यहाँ तेरह में से बारह घटाइए कितना आएगा, वन आएगा। और यहाँ पे भी आप एक रिमाइंडर निकालिए, सत्रह में से सोलह आएगा, कितना आएगा, वन। जब डिफरेंस सेम आ जाए और उस समय फाइनल रिमाइंडर निकालना हो तो क्या करेंगे, जिस नंबर से आप डिवाइड किया है क्वेश्चन में उसमें से एक घटा देंगे, आंसर कितना आ जाएगा, वही जो आएगा घटकर वही उसका क्या होगा, रिमाइंडर होगा। उम्मीद है कि ये बात आपको समझ में आया होगा। चलिए, तो हमने दो टाइप सीख लिया। पहला टाइप में मैंने क्या सीखा कि अगर रिमाइंडर सेम होगा तो वही आंसर होगा, अगर रिमाइंडर सेम नहीं है तो डिफरेंस निकालेंगे। अगर डिफरेंस निकाले तो जो डिफरेंस आ रहा है उसको फाइनल जिससे आप डिवाइड कर रहे हैं उसमें से घटा देंगे तो आपका रिमाइंडर हो जाएगा। अब हम लोग चलते हैं टाइप थ्री। टाइप किस पे बात कर लेते हैं, थ्री पे बात कर लेते हैं। चलिए अब हम लोग टाइप थ्री पे बात कर लेते हैं। अब टाइप थ्री क्या कहता है मेरे भाई, चलिए इसको भी देख लेते हैं। कोई नंबर पे पावर एक्स है, फिर हमने डी से डिवाइड किया। चलिए हमने किससे डिवाइड किया, डी से डिवाइड किया। तो उसी तरह से हम बोल सकते हैं, इसका मान लेते हैं कि एबीसी फैक्टर है। क्या फैक्टर है, एबीसी, ए बी सी। तो क्या करेंगे, नंबर पे पावर जो एक्स है एक बार ए से डिवाइड करेंगे, नंबर पे पावर एक्स है एक बार बी से डिवाइड करेंगे, नंबर पे पावर एक्स है एक बार किससे डिवाइड करेंगे, सी से डिवाइड करेंगे। इसका कुछ ना कुछ रिमाइंडर आएगा, इसका भी कुछ ना कुछ रिमाइंडर आएगा, इसका भी कुछ ना कुछ रिमाइंडर आएगा। आएगा कि नहीं आएगा? अगर सेम रिमाइंडर आ गया तो वही आंसर होगा, अगर सेम नहीं आएगा तो घटा कर देखेंगे, अगर अंतर समान आ गया तो वो अंतर यहां से घटा देंगे, इसमें से घटा देंगे। और अगर अंतर भी समान नहीं आया मेरे भाई, तब उसमें हम लोग क्या करेंगे, अब इस पे ध्यान देना है। ये भी तो हो सकता है कि अंतर क्या हो, समान नहीं हो। तो इस बात को आपको एक चीज यहाँ पे ध्यान देना होगा। ध्यान क्या देना होगा कि जैसे आप किसी नंबर में भाग देते हैं, जैसे हम लोग लिखते हैं ना, भाज्य बराबर भाजक गुना भागफल प्लस शेष, इस फॉर्मूला का यूज करेंगे। देखिए कैसे, आप यहाँ किससे डिवाइड कर रहे हैं, इसमें ए से, ए से डिवाइड किए, कुछ ना कुछ मर्तबे तो कटा होगा, मान लेते हैं एक्स मर्तबे कटा, और रिमाइंडर कितना आया है आर वन, तब यहाँ पे क्या लिख दिए, A X plus R one हमने लिख दिया। ठीक है, मान लीजिए हम इसमें बी से डिवाइड किए तो क्या लिखेंगे, बी वाई मर्तबे कटा होगा, सेम मर्तबे तो कटेगा नहीं, और यहाँ पे रिमाइंडर क्या आ रहा है, टू आ रहा है। और इसमें जब सी से डिवाइड किए, मान लीजिए जेड मर्तबे कटा और यहाँ पे क्या आ गया, आर थ्री आ गया। तो जब पहले देखिए रिमाइंडर सेम आया तो वही आंसर होगा, रिमाइंडर सेम नहीं आया तो अंतर घटा के देखेंगे। जब अंतर समान नहीं होगा तो इस फॉर्मूला का यूज करेंगे। जब एक क्वेश्चन बताएंगे तो आपको क्लियर पूरी तरह से हो जाएगा। तो अब हम कहें कि इसका फाइनल रिमाइंडर क्या होगा, तो इसका फाइनल रिमाइंडर होगा A X R one, A X plus R one या ए वाई बराबर ए वाई आर टू, ए नहीं बी ना, B Y plus R two या C Z plus R three, ये इसका रिमाइंडर होगा। अब एक क्वेश्चन बताएंगे तो आपका ये सारी बात क्लियर हो जाएगा। चलिए फॉर्मूला पे नहीं जाइएगा कि बाप रे ये कितना बड़ा फॉर्मूला है, फॉर्मूला काफी छोटा है, जब आप क्वेश्चन बनाइएगा तो क्लियर हो जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन दे दूं, छोटा सा एक छोटा सा क्वेश्चन दे रहा हूं और उसको आप समझने का कोशिश कीजिएगा। जैसे दो पर पच्चीस पचासी कर दें और इसके बाई में हम कर दे तीन सौ तेईस। अब हम कहें कि इसका रिमाइंडर ज्ञात करें, तो सबसे पहले क्या करेंगे, तीन सौ तेईस का हम लोग फैक्टराइजेशन करेंगे। इसका फैक्टराइजेशन कीजिएगा, इसका फैक्टराइजेशन सत्रह आएगा और क्या आएगा, उन्नीस आएगा, सत्रह आएगा या उन्नीस आएगा। अब क्या कीजिए, यहाँ पे टू पे पावर पच्चीस पचासी पहले किससे डिवाइड कीजिए, सत्रह, सत्रह तो प्राइम नंबर है, इसका टोसिएंट निकालिएगा तो कितना आएगा, सोलह आएगा, कितना आएगा, सोलह। अब यहाँ सोलह से पच्चीस पचासी में डिवाइड कीजिए, सोलह एकम सोलह, ये घटेगा यहाँ नौ और ये कट जाएगा, सोलह छक छियानवे, कितना बचेगा दो, सोलह एकम सोलह, कितना बच गया रिमाइंडर, नाइन बच गया। यानी यहाँ पे रिमाइंडर कितना बच गया आपका, नाइन। तो हम यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं। अब हम लोग यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, टू पे पावर कितना, नाइन लिख सकते हैं, और नीचे क्या आ गया, सत्रह आ गया। टू पे पावर नाइन हम क्या लिख सकते हैं, सत्रह लिख सकते हैं। टू पे पावर नाइन अब बट्टा में कितना लिख सकते हैं, सत्रह। अब दो को नौ बार गुना कीजिए, दो चार आठ सोलह बत्तीस चौसठ एक सौ अट्ठाईस दो सौ छप्पन, और दो सौ छप्पन में दो से मल्टीप्लाई कीजिएगा कितना होगा, पाँच सौ बारह। यानी यहाँ पे कितना आ गया, पाँच सौ बारह आ गया। पाँच सौ बारह बटा कितना, सत्रह। अब सत्रह से पाँच सौ बारह में भाग लगाइए, सत्रह तिया इक्यावन, तीस बार में।
कितना आएगा रिमाइंडर? दो। यहाँ पे अब जब काटिएगा तो रिमाइंडर कितना आ गया आपका, आर वन का वैल्यू कितना आ गया? दो। ये बात आपको समझ में आया होगा। चलिए ये बात आपको समझ में आया कि नहीं आया होगा? आया होगा। अब जरा देखिए यहाँ आर वन का वैल्यू क्या आ गया? टू आ गया। अब दूसरा, अब दूसरा क्या है? उन्नीस है। तो टू पर पावर पच्चीस पचासी में अब किससे डिवाइड करना है? उन्नीस। उन्नीस का टोसिएंट निकालिएगा आपका मेरे भाई कितना आएगा? अट्ठारह आएगा। अब यहाँ अट्ठारह से डिवाइड कीजिए, किसमें? पच्चीस पचासी में। अट्ठारह एकम अट्ठारह, कितना बचेगा यहाँ पे? सात अठारह चौक बहत्तर, कितना बचेगा? छः अठारह चौवन, पाँच में चार गया एक, ग्यारह बचेगा। यानी टू पर पावर कितना बच जाएगा? ग्यारह बच जाएगा। यानी यहाँ पे आपका वैल्यू क्या बचेगा? टू पर पावर ग्यारह बटा में कितना? उन्नीस। अब टू को कितना बार गुना करना है? ग्यारह बार। अब देखिए नौ बार गुना किए हैं तो पाँच सौ बारह, दस बार गुना करेंगे दस सौ चौबीस, एक बार और करेंगे दस सौ चौबीस गुना दो तो कितना होगा? बीस सौ अड़तालीस होगा। बीस सौ अड़तालीस बटा कितना आ जाएगा? उन्नीस आ जाएगा। बीस सौ अड़तालीस बटा कितना आ जाएगा? उन्नीस। अब उन्नीस से क्या कीजिए, बीस सौ अड़तालीस में डिवाइड कीजिए। उन्नीस एकम उन्नीस, यहाँ एक बचेगा नहीं कटेगा जीरो, उन्नीस सत्ते ततील से उन्नीस आठ बवन्ना से, उन्नीस सत्ते ततील से एक सौ तैतीस, आठ में से तीन गया पाँच, पंद्रह बच गया। यानी टू पर पावर कितना बच गया मेरे भाई? पंद्रह बच गया। यहाँ पे जब आप डिवाइड कीजिएगा यहाँ पे रिमाइंडर कितना बच गया आपका? पंद्रह। आप देख सकते हैं रिमाइंडर कितना बच गया? पंद्रह बच गया। तो मान लेते हैं यहाँ पे रिमाइंडर कितना आ गया? पंद्रह। अब यहाँ पे जरा देखिए मेन बात अब स्टार्ट होगा, मेन बात अब स्टार्ट होगा। देखिए जैसे क्या रिमाइंडर सेम आया? पहला टाइप सेम नहीं आया, आंसर नहीं होगा। सेकेंड टाइप घटा के देखिए सत्रह में से दो जाएगा पंद्रह, और फिर उन्नीस में से पंद्रह जाएगा चार। क्या घटाने पर भी सेम आया? जब सेम नहीं आए तब देखिए कैसे निकलिएगा। जरा सोचिए रिमाइंडर क्या है? आर वन बराबर टू। तो अगर मैं कहूं कि यहां से भाज्य का वैल्यू निकालिए, जैसे एक्स आर वन, ये मतलब क्या है, किससे डिवाइड कर रहे हैं? सत्रह। सत्रह से आप डिवाइड कर रहे हैं, किससे डिवाइड कर रहे हैं? सत्रह से। मान लेते हैं कितना मरते लगा, मान लेते हैं एक्स मरते लगा, और रिमाइंडर कितना बच गया? दो। यानी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे रिमाइंडर का वैल्यू बोलूं कि आर वन का वैल्यू क्या होगा, तो सत्रह एक्स प्लस टू होगा, और यहां से are to का वैल्यू क्या होगा, उन्नीस वाई प्लस कितना होगा, पंद्रह होगा। अब जरा देखिए फॉर्मूला से सभी रिमाइंडर आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। यहाँ पे क्या लिख देंगे, सत्रह एक्स प्लस टू बराबर उन्नीस वाई प्लस पंद्रह। अब यहाँ से x का वैल्यू निकाल लेंगे, ये प्लस वाला उधर क्या हो जाएगा, माइनस, तो पंद्रह में से दो जाएगा, क्या बचेगा, तेरह। अब यहाँ पे वैल्यू रखेंगे, देखेंगे कौन ऐसा नंबर y का रखेंगे कि सत्रह से कटेगा। जरा देखिए, जैसे मैं कहूँ यहाँ से कि आप x का जरा वैल्यू निकालिए तो क्या आएगा, उन्नीस वाई माइनस तेरह बटा में कितना, सत्रह। अब देखिए वन रखिएगा तो उन्नीस से कम उन्नीस, उन्नीस में से तेरह गया छः, सत्रह से छः तो कटेगा नहीं, दो रख के देखिए उन्नीस दूना अड़तीस, अड़तीस में पंद्रह तेरह घटाइए, तेरह, तो कितना होगा, आठ में से तीन गया पाँच, तीन में नहीं कटेगा। जरा तीन रख के देखिए, अब क्या रखिए आप, तीन रख के देखिए, देखते हैं तीन रख के, तीन उन्नीस तिया संतावन, संतावन में आप तेरह को घटाइए, सात में से तीन गया चार, पांच में से एक गया चार, अड़तीस उन्नीस तिया संतावन, संतावन में ती तेरह को माइनस कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, उन्नीस दूना अड़तीस, अड़तीस में से तीन गया, नहीं हो रहा है। अब एक चीज और है मेरे भाई, एक चीज मैंने गलत कर दिया। गलत ये किया कि पंद्रह में से दो घटाएंगे तो प्लस तेरह ना बचेगा। तो देखिए y का वैल्यू वन रखिएगा तो उन्नीस से कम उन्नीस, उन्नीस में तेरह जोड़िएगा बत्तीस, नहीं कटेगा। दो रखिए, उन्नीस दूना अड़तीस, अड़तीस में तेरह जोड़िए तो कितना होते आ जाएगा, आठ तीन ग्यारह के एक, चार एक पाँच। देखिए तो कट गया कि नहीं। यानी अगर हम y का वैल्यू यहाँ पे क्या रख दे, टू रख दे, y का वैल्यू क्या रख दे, टू रख दे, तो मेरा काम बन सकता है। यानी टू रखिएगा तो इक्यावन बट्टा सत्रह, सत्रह तिया इक्यावन आराम से कट जाएगा। यानी y का वैल्यू अगर आप टू पुट करते हैं ये पूरा पूरा कट जाएगा। अब क्या कीजिए, यहाँ y का वैल्यू टू रख दीजिए, उन्नीस दूना अड़तीस, उन्नीस दूना कितना हो जाएगा अड़तीस, और अड़तीस पंद्रह कितना हो जाएगा तिरपन, यानी इसका रिमाइंडर कितना हो जाएगा तिरपन। अब आपके दिमाग में एक और बात आता होगा कि सर आपने y का वैल्यू रखा तो तिरपन आ गया, जरा x का भी वैल्यू निकाल के दिखाइए, क्या तिरपन आ रहा है? जरूर आएगा। क्या है आपका सत्रह एक्स प्लस टू, ध्यान में रखिएगा सत्रह एक्स प्लस टू, सत्रह एक्स प्लस टू बराबर फिर क्या है उन्नीस वाई प्लस पंद्रह, उन्नीस वाई प्लस पंद्रह। अब क्या कीजिए, x में इक्वेशन लाइए, इसके पहले हमने किसमें इक्वेशन लाया था, y में, तो सत्रह एक्स प्लस टू, ये प्लस वाला इधर क्या हो जाएगा माइनस, इधर उन्नीस वाई, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सत्रह एक्स माइनस पंद्रह में से तेरह दो घटाइएगा तेरह, और यहाँ पे उन्नीस, इधर क्या आ गया? वाई। अब यहाँ पे जरा वैल्यू रखिए, कौन ऐसा वैल्यू रखेंगे कि y का वैल्यू उसको आसानी से, उसको y क्या कर देगा? काट देगा। एक रखेंगे तो कटेगा नहीं, दो रखेंगे सत्रह दूना चौंतीस में से तेरह घटाइए, चार में से तीन गया एक, तीन में इक्कीस नहीं कटेगा। तीन रखिए, सत्रह तिया इक्यावन में से तेरह घटाइए, ग्यारह में से तीन गया आठ, चार में से एक गया तीन। यानी यहाँ पे अगर आप x के जगह पर तीन रख रहे हैं तो वैल्यू क्या होगा? पूरा पूरा कट जाएगा। यानी x का वैल्यू क्या रखना है? तीन रखना है। तो चलिए यहाँ देखिए, x का वैल्यू आप यहाँ पे तीन रखिए, सत्रह तिया इक्यावन और इक्यावन दो कितना होगा? तिरपन। तो रिमाइंडर कितना आ गया? तिरपन आ गया। थोड़ा सा बड़ी लेंदी हो गया होगा, एक और एग्जाम्पल बताएंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। चलिए एक और एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं और समझने का कोशिश करते हैं। जैसे दो पे पावर 501 दे दिए, दो पे पावर कितना दे दिए? 501। और हम कहें कि 143 से डिवाइड कीजिए और बताइए इसका रिमाइंडर क्या हो, तो समझने का कोशिश कीजिएगा। जब इसको हम बनाएंगे तो सबसे पहले इसको फैक्टराइजेशन करेंगे। इसका फैक्टराइजेशन क्या आएगा? ग्यारह आएगा और तेरह आएगा। आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। अब सबसे पहले हम इसमें ग्यारह से बात करते हैं, यानी दो पे पावर 501 बटा में क्या हो गया? ग्यारह। अब ग्यारह का जब आप टोसेंट निकालिएगा, टोसिएंट, तो कितना आएगा? दस, यानी दो पर पावर कितना आ जाएगा? एक बटा में ग्यारह, यानी यहाँ से आर वन का वैल्यू कितना आ गया? दो आ गया। यहाँ से आर वन का वैल्यू कितना आ गया आपका? दो आ गया। आएगा कि नहीं आएगा? दस पाँच दहा पाँच सौ। चलिए यहाँ पे कितना आ गया आपका? दो आ गया। फिर हम लोग बात करते हैं किसका, दो पर पावर पाँच सौ एक और बटा में अब कितना से डिवाइड करेंगे? तेरह से। तेरह का जब निकालिएगा तो यहाँ बारह आएगा। अब जरा बारह से डिवाइड कीजिए तो पाँच सौ एक, ये बारह क्या है? इसका टोसिएंट है, बरचौक अड़तालीस, यहाँ पे दो बचेगा, बारह एकम बारह, कितना बच जाएगा? नौ। यानी यहाँ पे आपका क्या बचा? दो पे पावर कितना बच गया? नौ, और नीचे क्या आ गया? तेरह। दो को नौ बार कीजिएगा, दो चार आठ सोलह बत्तीस चौसठ एक सौ अट्ठाईस दो सौ छप्पन पाँच सौ बारह, कितना होते हो जाएगा? पाँच सौ बारह बटा कितना? तेरह। अब क्या कीजिए, तेरह से पाँच सौ बारह में डिवाइड कीजिए, तेरह उनचालीस, ग्यारह में से नौ गया दो, चार में से तीन गया एक, तिरसठ इक्यानवे, तिरनवा सत्रह से कितना हो जाएगा? बारह में से सात गया पाँच, यानी यहाँ पे रिमाइंडर कितना बच गया? आठ टू कितना बच गया? पाँच बच गया। यहाँ पे आठ टू कितना बच गया मेरे भाई? पाँच बच गया।
चलिए तो यहाँ पे आपका रिमाइंडर कितना बच गया, पाँच बच गया। अब जरा देखिए रिमाइंडर क्या सेम आया? सेम आपका रिमाइंडर नहीं आया। अब जरा घटाइए तो ग्यारह में से दो घटाइएगा नौ बचेगा, और तेरह में से पाँच घटाइएगा चार। रिमाइंडर घटाने पे भी सेम नहीं है, तो हम लोग किस रूल पे जाएंगे, तीसरा रूल पे जाएंगे। किस पे रूल पे जाएंगे, तीसरा रूल। अब तीसरा रूल निकालने के लिए हम लोग सबसे पहले यहाँ से आर वन का वैल्यू निकालिए। जब यहाँ से आप आर वन का वैल्यू निकालिएगा, किसका वैल्यू, आर वन का, तो जब आप यहाँ से आर वन का वैल्यू निकालिएगा तो क्या आएगा, ग्यारह एक्स प्लस टू, जिससे आप भाग दे रहे हैं, मान लेते हैं एक्स मरते कटा होगा, और रिमाइंडर कितना, दो। और यहाँ से are to का वैल्यू निकालिएगा तेरह वाई प्लस फाइव, तेरह वाई प्लस क्या हो जाएगा आपका, फाइव हो जाएगा। अब दोनों रिमाइंडर को हम क्या करेंगे, बराबर करेंगे। ग्यारह एक्स प्लस टू बराबर में क्या लिखेंगे, तेरह वाई प्लस कितना, फाइव। अब यहाँ से ग्यारह एक्स बराबर तेरह y plus five minus two, x का वैल्यू निकालिएगा तेरह वाई प्लस तीन, अब बटा में कितना, ग्यारह। अब देखेंगे कि यहाँ पे कौन ऐसा वैल्यू है जो इसको सेटिस्फाइड करेगा। अब जरा देखिए, अगर एक रखते हैं, तेरह एकम तेरह और तेरह तीन सोलह, ग्यारह से कटेगा नहीं, तेरह दूना छब्बीस और तीन उनतीस कटेगा नहीं, तीन रखते तेरह तेरह उनचालीस और तीन नहीं कटेगा, चार रखते हैं तेरह चौका बावन, बावन और तीन पचपन, ग्यारह पचपन पचपन, यानी y का वैल्यू चार के लिए ये सेटिस्फाइड कर रहा है। अब इसमें चार रख दीजिए तो तेरह गुना चार प्लस पाँच, देखिए संतावन, रिमाइंडर कितना आ गया, संतावन रिमाइंडर आ गया। कितना आ गया मेरे भाई, संतावन आपका रिमाइंडर आ गया। यह फाइव है तो यहाँ से तिरचौ का बावन, बावन पाँच कितना हो जाएगा, संतावन। अब कहिएगा सर y से तो आप निकाल लिए, जरा x से निकाल के दिखाइए। चलिए y से निकाल लिया, अब x से भी निकालते हैं। आपका वैल्यू क्या है, ग्यारह एक्स प्लस टू तेरह वाई प्लस फाइव। अब क्या कीजिए, ग्यारह एक्स प्लस टू, ये प्लस वाला इधर क्या हो जाएगा माइनस, और इधर तेरह वाई। अब अगर हम कहें कि यहाँ से पाँच में से दो गया तीन और ये भाग, जरा y के लिए निकालिए, निकालते हैं। अगर यहाँ एक रखते हैं तो ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह में से तीन गया आठ, काम नहीं बनेगा। ग्यारह दूना बाईस, अब बाईस में से तीन जाएगा उन्नीस, नहीं कटेगा। तीन ग्यारह तिया तैतीस, तैतीस में से तीन गया तीस, नहीं कटेगा। ग्यारह से कटिए, ग्यारह चौक चौवालीस में से तीन नहीं कटेगा, ग्यारह चौक चौवालीस, चौवालीस में से तीन गया इकतालीस, तेरह से नहीं कटेगा। ग्यारह पचे पचपन, पचपन में से तीन जाएगा बावन बचेगा और उसको काट देगा, यानी x भी किसके लिए सेटिस्फाइड कर रहा है, पाँच के लिए। जरा रखिए यहाँ पाँच, ग्यारह पचे पचपन। देखिए ग्यारह पचे पचपन और दो संतावन, देख रहे हैं रिमाइंडर सेम, यानी फाइनल इसका रिमाइंडर कितना आएगा, संतावन। तो आप देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलिए एक और एग्जाम्पल बताते हैं, इससे क्या होगा आपका पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। जैसे हम यहाँ पे क्वेश्चन दे दें, टू पे पावर सपोज 736 दे दें और नीचे कितना दे दिए 117। इसका रिमाइंडर आपको फाइंड आउट करना है। देखिए कैसे निकालिएगा, अब आपको क्लियर हो जाएगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट है टाइप थ्री। यहाँ पे क्या है आपका टू पे पावर 736 है, सत्रह को आप 117 को क्या लिख सकते हैं, तेरहवा सत्रह से नौ और तेरह। चलिए यहाँ पे हम लोग नौ ले लेते हैं, क्या ले लेते हैं, नौ ले लेते हैं। नौ का आप टोसिएंट निकालिए, तो नौ का टोसिएंट मतलब क्या, नाइन को हम थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं, तो नाइन गुने टू बाई थ्री, तीन दुना तीन तिरी की नौ, इसका टोसिएंट कितना आएगा, छः आएगा। छः से इसमें डिवाइड कीजिए, छः कम छः, छः दुना बारह, एक बचेगा, छः दुना बारह कितना बचेगा, चार। यानी यहाँ पे आपका क्या बच गया, टू पे पावर फोर, अब बटा में कितना, नौ बच गया। टू पे पावर फोर अब बटा में कितना बच गया आपका, नाइन बच गया। यानी जब यहाँ पे आपका नाइन बच गया, इसका मतलब सोलह बटा नौ, यानी यहाँ से रिमाइंडर कितना बच गया, सात बच गया। सेकंड लेते हैं, टू पे पावर कितना है, सात सौ छत्तीस, अब डिवाइड कितना करना है, तेरह, तेरह से यानी कितना, बारह इसका टोसिएंट होगा, बारह से इसमें हम डिवाइड करते हैं सात सौ छत्तीस में, बरछक बहत्तर, एक बचेगा, क्या होगा, बारह एकम बारह, चार बचेगा, यानी यहाँ पे आपका क्या बचा, फिर से टू पर पावर फोर बचा और नीचे नाइन, यानी सॉरी नाइन नहीं है, तेरह है, तेरह, तो यहाँ पे हो जाएगा सोलह बटा तेरह, तो यहाँ से रिमाइंडर कितना हो गया आपका, तीन हो गया। यानी एक रिमाइंडर सेवन आया और एक क्या आया, तीन। क्या सेम है टाइप फर्स्ट से? सेम नहीं है। घटा के देखिए, नौ में से सात गया दो और तेरह में से तीन गया दस, अंतर भी सेम नहीं है। जब अंतर भी सेम नहीं है और ना ही इसका रिमाइंडर सेम है, जब रिमाइंडर सेम नहीं है तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से सबसे पहले आर वन निकालते हैं। तो आर वन कैसे निकलेगा, नाइन एक्स प्लस सेवन, और यहाँ से are to निकालिएगा, तेरह वाई प्लस कितना, तीन। अब दोनों रिमाइंडर को हम लोग क्या करेंगे, बराबर करेंगे। क्या करेंगे, बराबर। चलिए, तो this implies that अब दोनों रिमाइंडर को क्या कर दीजिए, बराबर कर दीजिए। बराबर कर देते हैं, तेरह वाई प्लस कितना, तीन। अब यहाँ से x का वैल्यू निकाल लीजिए, ये क्या हो जाएगा, प्लस वाला इधर माइनस हो जाएगा, तो क्या बचेगा, नाइन एक्स बराबर तेरह वाई माइनस कितना, फोर, तो x का वैल्यू कितना आ जाएगा, तेरह वाई माइनस फोर बटा नौ। अब हम लोग देखते हैं कि ये किसके लिए सेटिस्फाइड कर रहा है, तो y का वैल्यू वन रखिए, तेरह एकम तेरह, तेरह में से चार गया नौ, नौ नौ कट गया, यानी y का वैल्यू अगर आप वन रखते हैं तो ये सेटिस्फाइड कर जाएगा। यहाँ वन रखिए, यहाँ पे क्या होगा, तेरह गुना वन प्लस तीन, इसका रिमाइंडर कितना आएगा मेरे भाई? सोलह आएगा। इसका रिमाइंडर कितना आएगा? सोलह। अब आप कहिएगा कि सर आपने तो y का वैल्यू रख के चेक कर ली, जरा x का वैल्यू चेक करके दिखाइए तो रिमाइंडर सोलह आ रहा है कि नहीं। इसका रिमाइंडर कितना आ गया? सोलह। देखिए हम चेक करके दिखाते हैं, नाइन एक्स प्लस सेवन तेरह वाई प्लस तीन। अब क्या कीजिए, नाइन एक्स प्लस सेवन, ये प्लस वाला इधर है, माइनस बराबर में तेरह वाई। अब यहाँ देखिए नाइन एक्स प्लस फोर ये भाग में आ जाएगा और इधर वाई। अगर आप यहाँ x का वैल्यू वन रखते हैं, नौ एकम नौ, नौ चार तेरह, तेरह से तेरह कट जाएगा, यानी x का वैल्यू वन। जरा देखिए यहाँ पे अगर आप x का वैल्यू वन रखते हैं, देखिए नौ एकम नौ, नौ और सात कितना हो जाएगा? सोलह। तो उम्मीद है कि चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम का तीनों कंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। मैंने बेहतरीन तरीका से आपको तीनों टाइप बता दिया। आज रिमाइंडर थ्योरम को अलविदा कहेंगे। कल का जो क्लास होगा, नेक्स्ट जो क्लास होंगे वो डेसिमल या यूनिट डिजिट, वो आपके ऊपर भी डिपेंड करता है, आप कमेंट डाल सकते हैं या हम खुद से सोचेंगे कौन इंपॉर्टेंट है और कौन ज्यादा इंटरेस्टिंग है। तो आपको समझ में आ रहा होगा मेरे भाई कि रिमाइंडर थ्योरम में कितना सारा बात था। अब कोई भी आप कहीं पे भी पढ़े होंगे, कोई भी चैनल पे पढ़े होंगे, कहीं पे भी आपको इतना डिटेल्स में नहीं बताया गया होगा कि रिमाइंडर थ्योरम भी इतना होता है। आप लोग भी पढ़े होंगे रिमाइंडर थ्योरम बचपन में, या कंपटीशन का भी इतना नहीं पढ़े होंगे, हम ग्रांटेड बोल रहे हैं। कुछ बच्चे होंगे वो भी न के बराबर। तो आपको यहाँ पे जो भी बात बताया गया है पूरा डिटेल में, कहे नहीं आगे का आठ दस साल आपको मैथ नहीं पढ़ना है, अगर आप यहाँ ढंग से पढ़ ले रहे हैं, अभी ढंग से पढ़ ले रहे हैं तो। बहुत सारे बच्चे हड़बड़ा रहे हैं, क्यों हड़बड़ा रहे हैं भाई? इतना दिन टाइम गंवाए तो नहीं भाई, मेरे लिए साल भर छह महीना टाइम नहीं दे सकते, छह महीना नौ महीना टाइम दे दीजिए और आप उसके बाद हमसे बात कीजिएगा और हमको कहिएगा कि हाँ सर आपने क्या कहा था कि आपका मैथमेटिक्स कहाँ जा रहा है। ना हम गर्त से शीर्ष पे ले गए तो कहिएगा। ये चैनल आप लोग के लिए बहुत कुछ कर रहा है। आपको जो अभी गर्त में है ना मैथ्स में, वो सीधे हम आपको शीर्ष पे पहुंचा देंगे। आप इतना क्लास अगर रेगुलर पढ़े होंगे तो आपके अंदर फील आ रहा होगा, मैथमेटिक्स को हम फील करवा देंगे, क्वेश्चन देखिएगा आपको फील होने लगेगा। तो भाई घबराइए नहीं। ऐसे आप बोल रहे थे सर ये कब तक चलेगा कब तक चलेगा, चलो भाई आज हम एंड कर दिए, अब तो खुश होना। ऐसा नहीं कि हम जबरदस्ती खत्म की है, टॉपिक खत्म हो गया रिमाइंडर थ्योरम। ये नहीं कि आपके बात पे मैंने खत्म किया। तो रिमाइंडर थ्योरम का सारा कंसेप्ट मैंने बता दिया। क्या क्या बताया? बेसिक बताया। बेसिक में क्या क्या बताया थे? Simplification, positive negative rule one वाला। फिर मैंने क्या बताया? यूलर बताया, फॉर्मेट बताया, विल्सन बताया, कुछ हमने भाग वाला बताया था, भाज भाजक भाग प्लस शेष प्लस, वो मिसलेनियस था। और आज भाई चाइनीज बताकर the end कर दिया। अगर हम आप कहिएगा सर इसी को पहले क्यों नहीं बता दिए, देख सकते हैं चाइनीज में सब कंसेप्ट यूज है।
तो उम्मीद है कि आपको ये क्लास अच्छा लगा होगा। अगले क्लास में हम लोग न्यू टॉपिक के साथ मिलेंगे, नंबर सिस्टम ही रहेगा। देखिए मैथमेटिक्स को तीन पार्ट में बांटा गया है, नंबर सिस्टम, अर्थमेटिक और एडवांस। नंबर सिस्टम में थोड़ा टाइम लगता है, ये बेस है। अर्थमेटिक में थोड़ा कम लगेगा और आपको एडवांस में और कम लगेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और एक और बात फिर से कह रहे हैं, थोड़ा लाइक कीजिए मेरे भाई, शेयर कीजिए। एक स्टूडेंट अगर दो या तीन बच्चे को शेयर कर रहे हैं उसमें कुछ नहीं जाएगा, हम उतना ही ज्यादा मोटिवेट होंगे। थोड़ा सा मेरे लिए रिस्पॉन्स लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।